Welcome to VIVAN STUDY. Guys, आज है 12 जुलाई 2020 और 12 जुलाई 2020 तक जितने भी महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट Current Affairs बनते हैं उन पर हम डिस्कशन करेंगे और इनसे रिलेटेड जो फैक्ट और क्वेश्चंस होंगे उन पर भी विस्तृत चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लें ताकि जैसे ही हमारे पास Daily Current Affairs की वीडियो अपलोड हुआ करे उसकी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर आपने हमारे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और फ्रेंड्स को शेयर करें। और आज की जो Current Affairs है इसकी पीडीएफ फाइल आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे लिंक प्रोवाइड की गई है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं आज की Current Affairs पर। तो दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, जो हमारे पास से Daily Current Affairs की वीडियो अपलोड हो रही है, इसमें टॉप टेन जो टॉप Current Affairs के जो टॉप टेन क्वेश्चंस होते हैं उनको यहाँ पे क्लिक करके आपको डिस्प्ले कराया जाता है, आपके सामने प्रेजेंट किया जाता है। तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगती है, वीडियो अगर हेल्पफुल लगती है वास्तव में, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ठीक है दोस्तों, तो आज की Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन है गाइस, 11 जुलाई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? ये बताना है आपको कि 11 जुलाई को विश्व भर में, पूरे वर्ल्ड में कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विश्व जनसंख्या दिवस यानी वर्ल्ड पॉपुलेशन डे। ठीक है, तो इतना याद रखें कि मतलब हर साल 11 जुलाई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस। और अगर हम बात करें विश्व जनसंख्या दिवस की कि इसको मनाते क्यों हैं, तो दोस्तों जो है इस दिवस का उद्देश्य जनसंख्या संबंधित समस्याओं पर वैश्विक चेतना जागृत करना है, यानी लोगों को अवेयर कराना है जो हमारे वर्ल्ड में या दुनिया में जो जनसंख्या फैल रही है, जनसंख्या बढ़ रही है दिन का दिन प्रतिदिन, तो उसके बारे में लोगों को जागृत करना है, जो है अवेयर करना है। और अगर हम बात करें कि विश्व जनसंख्या दिवस सबसे पहले कब मनाया गया था, तो इसकी बात करते हैं दोस्तों, तो विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई उन्नीस सौ नवासी को सबसे पहले मनाया गया था। अगर एग्जाम में पूछ लेता है कि फर्स्ट टाइम जो है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कब मनाया गया था, तो 11 जुलाई उन्नीस सौ नवासी। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये एग्जाम के लिए। दोस्तों एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट कि मतलब वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है हर साल 11 जुलाई को। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे अदर ऑप्शंस की बात करें दोस्तों, ऑप्शन आपका ए है, ऑप्शन है विश्व सांख्यिकी दिवस, ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 20 अक्टूबर को हर साल। ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे 20 अक्टूबर को हर साल विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे। ठीक है, और ऑप्शन बी की बात करें विश्व विज्ञान दिवस, तो वर्ल्ड साइंस डे या विश्व विज्ञान दिवस कहते हैं, 10 नवंबर को हर साल मनाया जाता है। और ऑप्शन डी की अगर बात करें विश्व एड्स दिवस, ठीक है, वर्ल्ड एड्स डे, तो 1 दिसंबर को हर साल इसको सेलिब्रेट किया जाता है।
और ऑप्शन सी की हम बात कर चुके हैं कि विश्व पॉपुलेशन डे कब मनाया जाता है, 11 जुलाई को हर साल मनाया जाता है। और ये किसके माध्यम से मनाया जाता है? ये मनाता मनाता है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। ये यूनाइटेड नेशन की एक शाखा है, ठीक है। और इसकी बात करें तो इसकी स्थापना कभी हुई थी? 22 नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क। और इसकी हेड कौन है वर्तमान में? अचिम स्टेनर, अचिम स्टेनर है, ठीक है। और जो 11 जुलाई को जो अब इस बार जो विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया है, या ऐसे कह सकते हैं कि विश्व जनसंख्या दिवस 2020 की थीम क्या है, तो ये गाइज हो जाएगा how to safeguard the health and rights of women and girls now. How to safeguard the health and rights of women and girls now, ठीक है दोस्तों, ये याद रखेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस आज के करंट अफेयर का सब दूसरा क्वेश्चन और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य के जी आकाश देश के छाछठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। ठीक है दोस्तों, कौन? छाछठ छाछठवें सिक्सटी सिक्सवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस, किस राज्य से हैं ये जी आकाश? तो गाइस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तमिलनाडु, ठीक है, याद रखेंगे तमिलनाडु। तो गाइस ये हैं जी आकाश, ठीक है, जो अभी छाछठवें क्या शतरंज ग्रैंड मास्टर बन बन गए हैं और ये तमिलनाडु तमिलनाडु के रहने वाले हैं। और अभी क्या हुआ कि इनकी जो रेटिंग है एफ I D E एक संस्था है, उसकी रेटिंग दो हज़ार दो हज़ार चार सौ पंचानवे है। इनकी जो रेटिंग है वो वर्तमान में दो हज़ार चार सौ पंचानवे है और वे देश के छाछठवें, अगर इंडिया की बात करें तो वो छाछठवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। दोस्तों हम बात करें कि ग्रैंड मास्टर क्या होता है, हम इसकी बात करते हैं ग्रैंड मास्टर क्या होता है। जो यहाँ पे एक शब्द आया है, ये टर्म है दोस्तों ग्रैंड मास्टर, ठीक है। तो ग्रैंड मास्टर की अगर बात करें, इसका मतलब होता है ग्रैंड मास्टर वह सर्वोच्च खिताब होता है चेस में, ठीक है, शतरंज की दुनिया में, शतरंज के जो खेल होते हैं उसकी दुनिया में ग्रैंड मास्टर वह सर्वोच्च खिताब होता है जिसे एक शतरंज खिलाड़ी द्वारा अपनी करियर में प्राप्त किया जाता है। अच्छे प्लेयर्स जो होते हैं या जो अच्छा प्रदर्शन करते हैं चेस में, उनको ये प्राप्त होता है, ठीक है। और ये आ, किस राज्य के हैं जी आकाश? ये हैं तमिलनाडु के। और तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? सॉरी, तमिलनाडु की जो है कैपिटल क्या है? तमिलनाडु ही है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। और यहाँ के चीफ मिनिस्टर क्या हैं? इडापड्डी के पलानीस्वामी। और यहाँ के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे बनवारी लाल पुरोहित। तो इतना ध्यान रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, इस वर्ष सितंबर में होने वाले एशिया कप को अब जून 2021 में किस देश में आयोजित करने की घोषणा की गई है? तो पहले ये जल्दी होने वाला था, लेकिन अब एक जो है दो हज़ार इक्कीस या जून 2021 में किस देश में करने की घोषणा की गई है? तो गाइस इसका करंट आंसर हो जाएगा correct answer Sri Lanka, option D Sri Lanka हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो एशिया कप जो था ये पहले जो है 2021 में इसको आयोजित करने की घोषणा की गई है और इसमें क्या किया गया कि एशियन क्रिकेट काउंसिल यानी एसीसी ने की है। और जबकि 2022 में टूर्नामेंट जो होना है वो पीसीसी कर, पीसीबी कराएगा यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कराएगा। ऐसे में लगातार दो साल यह एशिया कप होगा और ये पहले होने वाला था, लेकिन लॉकडाउन यानी पैंडमिक जो चल रहा है कोरोना वायरस का, इसकी वजह से इसको बढ़ा दिया गया है। तो ये एशिया कप को अब जून 2021 में कौन देश कराने जा रहा है? श्रीलंका कराने जा रहा है। अगर यहाँ बात करें श्रीलंका की तो तो गाइस आप मैप में देख सकते हैं, मैप में ये है श्रीलंका, इंडिया के सबसे नीचे बॉटम में। और श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो है। और श्री जयवर्धन वर्धनीपुरा कोट्टे, दो इसकी कैपिटल्स हैं, ठीक है। और इसकी यहाँ करेंसी क्या चलती है? श्रीलंकन रुपीस। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? गोटाबया राजापाक्सा, ठीक है। और प्राइम मिनिस्टर यहाँ के कौन है? महिंदा राजपाक्सा, ध्यान में रखेंगे। ये आप यहाँ पे देख भी सकते हैं स्क्रीन पर। आपके नोट्स बनाने के लिहाज से मैंने यहाँ पे कंटेंट को रख भी दिया है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं और या चीज़ों को याद करते कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, बीसीसीआई ने चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी सीईओ डैश का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। यहाँ पे किस कौन है यहाँ पे? ललित मोदी, शशांक मनोहर, राहुल जौहरी, संजय मेहता। किस सीईओ का जो है इस्तीफा मंजूर कर लिया है बीसीसीआई ने? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सन राहुल जौहरी, ठीक है गाइस, याद रखेंगे करेक्ट आंसर हो जाएगा राहुल जौहरी। तो, तो, तो क्या हुआ गाइस कि बीसीसीआई ने chief executive officer Rahul Johri का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। और अगर हम बात करें राहुल जौहरी की, तो गाइस ये हैं राहुल जौहरी, जिन्होंने कुछ कमियां की हैं, कुछ बीसीसीआई की जो है इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन को मीडिया के साथ लीक किया है। इसकी वजह से क्या हुआ कि इनको वहाँ पे रिजाइन करना पड़ा है। तो बीसीसीआई ने क्या किया है कि इनका जो रिजाइन था, रेजिग्नेशन था सीईओ के पद का, उसको मंजूर कर लिया है राहुल जौहरी का, ठीक है। तो इतना ध्यान रखेंगे। और ये जो पद है, राहुल जौहरी ने सत्ताईस दिसंबर को भी पद से इस्तीफा दे दिया था, पहले ही दे दिया था, लेकिन क्या हुआ उसे नामंजूर कर लिया गया था, उसको रिजेक्ट कर दिया गया था। और वहाँ की जो मीडिया का अनुसार बात करें तो मुताबिक राहुल जौहरी पर गोपनीय जानकारी मीडिया को लीक करने का शक है। इसकी वजह से इनको जो है वहाँ के सीईओ को सीईओ के पद से इनको क्या हुआ, रिजाइन करना पड़ा, छोड़ना पड़ा। तो ध्यान रखेंगे, ठीक है गाइस। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और गाइस इसी क्वेश्चन में अगर हम बात करते हैं बीसीसीआई की, जो यहाँ पे वर्ड आया है बीसीसीआई, तो बीसीसीआई जो है बोलते हैं जो भारत की जो इंडिया की जो क्रिकेट क्लब है, क्रिकेट क्लब जो है, तो उसको बीसीसीआई बोला जाता है। और इसके प्रेसिडेंट कौन है? सौरव गांगुली है वर्तमान में। और सेक्रेटरी कौन है? जय शाह। और हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई। और स्थापना इसकी कब हुई थी? इसका इसकी स्थापना हुई थी बीसीसीआई की दिसंबर 1928 में, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, खेल मंत्रालय के आदेश के बाद हॉकी इंडिया के अध्यक्ष डैश ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। तो हॉकी इंडिया के किस अध्यक्ष ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मोहम्मद मुश्ताक अहमद। ठीक है गाइस, मोहम्मद मुश्ताक अहमद। और अगर हम बात करें मोहम्मद मुश्ताक अहमद की, तो गाइस ये हैं मोहम्मद मुश्ताक अहमद, जिन्होंने अभी जो हॉकी इंडिया है, एच आई जिसे कहते हैं, इन्होंने अपने अध्यक्ष पद से क्या किया, इस्तीफा दे दिया है। ठीक है, और जिससे क्या हुआ कि जो हॉकी इंडिया की एग्जीक्यूटिव बोर्ड की टीम है उसने इनके इस्तीफे को मंजूर कर लिया है। और अब नए अध्यक्ष के चुनाव होने तक जो ज्ञानेंद्रो हैं, ज्ञानेंद्रो निगोबाम को कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और अगर अगले क्वेश्चन में जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा जो है उस पर हम बात करेंगे कि जो है जो ज्ञानेंद्रो निगोबाम है इनको जो है अब प्रेसिडेंट के रूप में चुना गया है हॉकी इंडिया के। ठीक है, तो याद रखेंगे कि मोहम्मद मुश्ताक मोहम्मद मुश्ताक अहमद को जो है खेल मंत्रालय के आदेश के बाद हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के पद से इस्तीफा देना पड़ा। और अगर हम बात करें यहाँ पे हॉकी इंडिया की, यानी एच आई हॉकी इंडिया, तो इसके प्रेसिडेंट कौन है? इसके प्रेसिडेंट मुश्ताक अहमद हैं वर्तमान में, लेकिन अभी ये हट जाएंगे। जो मैंने नाम बताया आपको ज्ञानेंद्रो निगोबाम, इनको जो है नियुक्त किया जाएगा, ये रिप्लेस करेंगे मुश्ताक अहमद को। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 20 मई 2009 में हॉकी इंडिया की। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे नई दिल्ली। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, यूरोपीय देशों के बाद, यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं, यूरोपीय देशों के बाद किस देश ने हाल ही में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की उड़ान पर रोक लगा दी है? तो गाइस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अमेरिका। अमेरिका ने क्या किया है, यूरोपीय देशों के बाद, पहले यूरोपीय यूरोपियन कंट्रीज ने इनको बैन किया हुआ था, रोका हुआ था, लेकिन अभी अमेरिका ने भी पायलटों के फर्जी लाइसेंस और सुरक्षा उपायों में कमी को लेकर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की उड़ानों पर रोक लगा दी है। जबकि ई ए एस ए ने पाकिस्तान सरकार की विमानन कंपनी पर छः महीने के लिए रोक लगा दी है। ठीक है, तो याद ध्यान रखेंगे कि अभी हाल ही में अमेरिका ने क्या किया है, अमेरिका ने जो है पाकिस्तान की सभी उड़ानों पर रोक लगा दी है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें अमेरिका की बात आई है तो अमेरिका की अगर बात करें तो अमेरिका के वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? डोनाल्ड ट्रंप है। और यहाँ की कैपिटल क्या है? वॉशिंगटन डीसी। और यहाँ करेंसी क्या चलती है? American dollar, currency American dollar चलती है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में किसने कृषि अवसंरचना कोष, क्या गाइस किसने जो है कृषि अवसंरचना कोष के तहत वित्त पोषण सुविधा के लिए केंद्रीय क्षेत्र योजना को मंजूरी दी है? जो केंद्रीय क्षेत्र है इस वित्त अवसंरचना कोष के तहत किसने इसकी मंजूरी दी है? तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केंद्र सरकार ने दी है। ठीक है, तो केंद्र सरकार ने क्या किया है कि हाल ही में इसकी जो कृषि अवसंरचना कोष के तहत जो वित्त पोषण सुविधा के लिए केंद्रीय क्षेत्र योजना को मंजूरी दे दी है। और जिसकी जिसमें होगा क्या, इसका फ़ायदा क्या होगा या इसकी उद्देश्य क्या है? इसमें क्या है, फसल के बाद बुनियादी ढांचा प्रबंधन और मध्यम लंबी अवधि के ऋण वित्त पोषण की सुविधा मिलेगी, यानी किसानों को वित्त पोषण की सुविधा आसानी से मिल जाएगी। तो इसलिए जो है केंद्र सरकार ने इसकी अनुमति दे दी है अवसंरचना कोष के तहत। ठीक है, तो इतना याद रखेंगे कि हाल ही में कृषि अवसंरचना कोष के तहत वित्त पोषण सुविधा के लिए केंद्रीय क्षेत्र योजना को मंजूरी दे दी है। किसने दी है? यहाँ पे ऑप्शन तो कई हैं कि option A supreme court, option B NITI Aayog, option C Yojana Aayog. अब योजना आयोग तो रहा नहीं, ठीक है, ऑप्शन में दिया गया कोई बात नहीं, और लेकिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी केंद्र सरकार। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, पीएम मोदी ने किस राज्य में एशिया की सबसे बड़ी और सौर ऊर्जा परियोजना, एशिया की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना रीवा अल्ट्रा मेगा और सौर ऊर्जा परियोजना का उद्घाटन किया है? इस परियोजना का नाम क्या है? रीवा अल्ट्रा मेगा सौर ऊर्जा परियोजना है। ठीक है, तो किस राज्य में जो है अभी पीएम मोदी ने इसका जो है उद्घाटन किया है? तो गाइस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। ठीक है, याद रखेंगे मध्य प्रदेश। और अगर हम बात करें इस रीवा अल्ट्रा मेगा सौर ऊर्जा परियोजना की, ये है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो रीवा अल्ट्रा मेगा सौर ऊर्जा परियोजना है। ठीक है, और एशिया की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना है। और मध्य प्रदेश में जो है इसको उसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने किया है। और नरेंद्र मोदी ने उद्घाटन कैसे किया है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया है। और 750 मेगावाट का अल्ट्रा सौर ऊर्जा संयंत्र 1590 एकड़ में फैला है। इसका जो क्षेत्र है 1590, ठीक है, एकड़ में फैला हुआ है। और ये जो Rewa ultra mega solar limited द्वारा विकसित किया गया था, जिसे बोलते हैं आर यू एम एस एल. और इसका जो संरचना है, इसको जो विकसित करने का जो जो एक कोऑपरेशन ज्वाइंट ऑपरेशन चला था, और ये किसके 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 साथ चला था? तो मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड यानी एम पी यू वी एन यानी मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड और solar solar energy corporation of India यानी एस ई सी आई का एक संयुक्त उपक्रम है। रीवा सौर ऊर्जा परियोजना को विश्व बैंक समूह का राष्ट्रपति पुरस्कार भी मिल चुका है, यानी ये दुनिया का मतलब एशिया का सबसे बड़ा सौर संयंत्र परियोजना है। ठीक है, और इसको क्या है कि बैंक समूह का जो राष्ट्रपति पुरस्कार भी मिल चुका है। और ये 1590 एकड़ में फैला हुआ है और कितने मेगावाट का है? 750 मेगावाट का। और इसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मध्य प्रदेश में किया है। ठीक है, और ये किसके किसके साथ मिलकर प्रोग्राम चालू किया गया है? ये जो है जो Rewa ultra mega solar limited के द्वारा और मध्य प्रदेश की जो ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड है और solar energy corporation of India के माध्यम से शुरू किया गया है। ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए इसमें देखते हैं आगे। और गाइस जैसे कि मैंने बताया ये मध्य प्रदेश में शुरू किया गया, तो मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो इसकी कैपिटल क्या है? भोपाल है। और यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? शिवराज सिंह चौहान। और गवर्नर कौन है? लालजी टंडन, गवर्नर लालजी टंडन है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो गाइस क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस राज्य ने कला शिल्प और हथकरघा क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए फ्लिपकार्ट के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? किस चीज़ को बढ़ावा दे, देने के लिए दोस्त? कला शिल्प और हस्तकरघा क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए। तो किसके साथ जो है फ्लिपकार्ट जो है बढ़ावा देने के लिए फ्लिपकार्ट के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं, किस राज्य ने किए हैं? तो गाइस करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कर्नाटका। कर्नाटका ने फ्लिपकार्ट के साथ जो है क्या किया है, एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। और, और इस विभाग ने ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के माध्यम से बाजार पहुंच प्रदान करने के लिए कर्नाटक के कला शिल्प और हथकरघा क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, ताकि वहाँ के लोकल, लोकल व्यवसाय को बढ़ाया जा सके। और ये हेल्प किसके लिए जा रही है? फ्लिपकार्ट के लिए जा रही है कर्नाटका राज्य के द्वारा, जिससे कि वहाँ का जो लोकल वर्क है, चाहे वो कला का हो, चाहे सिल्क का हो, चाहे हथकरघे का हो, लोकल बिजनेस को, लोकल वर्क को बढ़ावा दिया जा सके, ठीक है। और अगर हम बात करें यहाँ कर्नाटका की, तो कर्नाटका की कैपिटल क्या है? बेंगलुरु। चीफ मिनिस्टर कौन है? बी एस येदियुरप्पा। गवर्नर कौन है? वाजूभाई वाला, ठीक है। और अगर हम बात करें मैप की, तो वह ये है इंडियन मैप में कर्नाटका यहाँ पे, ठीक है, याद रखेंगे। और किसके और गाइस किसके साथ ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? वो फ्लिपकार्ट के साथ। कर्नाटका राज्य के, कर्नाटका राज्य ने ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो फ्लिपकार्ट की अगर बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? अक्टूबर 2007 में। और इसके सीईओ कौन है? कल्याण कृष्णामूर्ति। और इसकी स्थापना किसके माध्यम से की गई है? कौन, किस संस्थापक कौन है? सचिन बंसल और बिन्नी बंसल, ठीक है गाइस, तो याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेंथ है। गाइस यहाँ पे मिस प्रिंट हुआ है, इसको, इसको अवॉइड करिएगा। तो क्वेश्चन है, प्रीतम रानी जो हाल ही में खबरों में है किस खेल से जुड़ी हुई है? तो गाइस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हॉकी, ठीक है। तो भारत की जो पूर्व कप्तान, सॉरी गाइस, ये हैं प्रीतम रानी, ठीक है, जो हाल ही में खबरों में रही हैं और ये जो है इंडियन हॉकी टीम जो है उसकी जो है खेल से जुड़ी हुई हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखेंगे प्रीतम रानी। और प्रीतम रानी जो है इन, इन्हीं के नाम को भी हाल ही में द्रोणाचार्य पुरस्कार के द्रोणाचार्य पुरस्कार के लिए सिफारिश के लिए भेजा गया है इनका नाम। और ये पहले से ही इन्होंने रजत पुरस्कार जीत रखा है, रजत जो है आ, सिल्वर यानी सिल्वर, सिल्वर अवार्ड एशिया कप में जीता हुआ है, ठीक है। तो इतना ध्यान रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, Dalai Lama an illustrated biography नाम की पुस्तक के लेखक कौन है? कौन सी guys? Dalai Lama an illustrated biography नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option D, option D Tenzing Geythang, ठीक है, तेंजिंग गये थोंग ने किया है। जो है नामक पुस्तक जो पुस्तक लिखी जा रही है Dalai Lama an illustrated biography, इस पुस्तक के लेखक हैं तेंजिंग गये थोंग, ठीक है। और अगर इनकी बात करें, इस बुक किताब की बात करें, पुस्तक की बात करें, जो पुस्तक आ रही है तेंजिंग गये थोंग की, तो ये पुस्तक जो गाइज लॉन्च की जा रही है, जो जिसको जिसके लेखक जो है तेनजिंग गयो थथोंग हैं, इस पुस्तक का जो शीर्षक है परम पा, परम पावन Dalai Lama and illustrated biography है, जिसको दलाई लामा के सबसे करीबी सहयोगी में से एक और 40 वर्ष के सलाहकार तेंजिंग गए थथोंग ने लिखा है। और जीवनी चौदह चौदहवें दलाई लामा तेंजिंग ग्यात्सो का एक यादगार चित्र है और पुस्तक जो है अक्टूबर 2020 में जारी की जाएगी और रोली बुक्स द्वारा प्रकाशित किया जाएगा इसको। ठीक है, याद रखेंगे ये 2020 में पुस्तक प्रकाशित होगी और किस प्रकाशन के माध्यम से प्रकाशित होगी, रोली बुक्स द्वारा। ठीक है, याद रखेंगे। और हम बात करें यहाँ पे तेंजिंग गए थथोंग की, तो गाइस ये हैं तेंजिंग गए थथोंग थथोंग, ठीक है, ये जो दलामिल दलाई लामा के बहुत करीबी थी और इन्होंने ही जो है दलाई ला, Dalai Lama and illustrated biography नाम की पुस्तक को लिखा है। ठीक है, जो अक्टूबर 2020 में जारी की जानी है और इसको रोली बुक्स द्वारा प्रकाशित किया जाएगा। तो इतना याद रखेंगे। तो गाइज ये थी आज की करंट अफेयर। तो गाइज आज की करंट अफेयर से रिलेटेड कोई क्वेरी, कमेंट या सजेशन आप हमारे देना चाहें तो हमारे कमेंट बॉक्स में लिख कर हमें दे सकते हैं और आपके सजेशंस या एडवाइस से हमें हेल्प मिलती है कि वीडियो को कैसे और इम्प्रूव किया जाए। ठीक है गाइस, तो चलिए मिलते हैं कल की करंट अफेयर में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद।